नमस्कार प्यारे बच्चो अर्षास की कक्षा में आप सबका स्वागत है। व्यवस्तित रूप से इस प्रकार प्रस्तुत करना, जिससे सभी व्यक्ति उन आप्डों को सरलता से समझ सके और उनसे उचित परिणाम निकाल सके है। आज की कख्षा में हम वर्गीकरत आकडों के प्रस्तूतिकरण के विशय में जानेंगे आईए इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं समानेत आकडे तीन प्रिकासे प्रस्तूत किये जा सकते हैं पहला पाठ विश्यक या वर्णन आत्मक प्रस्तूतिकरण दूसरा सारनी बद प्रस्तुतिकरण तथा तीसरा आरेखिय प्रस्तुतिकरण आईए अब हम इनके विश्य में विस्तार से चार्चा करते हैं सबसे पहले आकडों का पाठ विश्यक प्रस्तुतिकरण आकडो के पाठ विश्यक प्रस्तुतिकरण में आकडो का विवरण पाठ की रूप में दिया जाता है इस प्रकार के प्रस्तुतिकरण को वन्ननात्मक प्रस्तुतिकरण भी कहा जाता है जब आकलो का परिमान बहुत अधिक ना हो तो प्रस्तुतिकरण का यह स्वरूप अधिक उपयोगी होता है। आकलो के पाठ विश्यक प्रस्तुतिकरण में एक महत्पूर्ण कमी यह है कि आकलो को समझने के लिए पूरा पाठ पढ़ना पढ़ता है। तथा आकलो की तुलना करने के लिए तुलना योग्य बिंदुओं को पाठ से ढूणना पढ़ता है। पर तो इसके माध्यम से प्रस्तुतिकरण के खास बिंदुओं को मोटे अक्षरों या तिर्शी अक्षरों के द्वारा प्रभावशाली धंग से प्रस्तुत किया जा सकता है। इसमें शोद करता या अनुसंदान करता उन बातों को अधिक विस्तार पूर्वक प्रस्तुत कर सकता है जो शोद का उद्देश्य थी पात विश्य प्रस्तुति करण का एक उधारन लेते हैं आईए हम जनगन्ना का आखड़ो का प्रस्तुति करण करते हम भारत की जनगन्ना 2001 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या बढ़कर 102 करोड हो गई, जिसमें 53 करोड पुर्शों के मुकाबले 49 करोड महिलाए थी 74 करोड लोग अभी भी भारत के ग्रामिंड शेत्रों में और केवल 28 करोड लोग शहरों में रह रहे थे पूरे देश में 40 करोड शर्मिकों के मुकाबले गैर शर्मिकों की संख्या 62 करोड थी शहरी जनसंख्या में गैर शर्मिकों की संख्या ग्रामिंड जनसंख्या की अपेक्षा अधिक थी, जहां चुहतर करोड की ग्रामिंड जनसंख्या में 31 करोड शर्मिक हैं, अब इस प्रस्तुतिकरण से आपको लग रहा होगा कि एक पाठ के अंदर बहुत सारी सूचनाएं दे दी गई हैं, इससे कोई परिणाम निकालना कठिन होता है, फिर भी आईए जाने की पाठ विश्यक प्रस्तुतिकरण की उप्यूगता कहां पर अधिक है, पाठ विश्यक प्रस्तुतिकरण लगू आकडों के लिए अधिक उप्यूग होता है, जब आकडों की पाठ्य स कश निकालना बहुत कठिन हो जाता है आप सोचिए कि आपको कोई दस प्रिष्टों में सभी विध्यार्तियों के अंगों का विवरण लिख कर दे दे और उसके आधार पर आपको परिक्षपरिणाम का विशलेशन करना पड़े यह कारे आपके लिए अरूचिकर तथा कठिन होती हैं तथा स्थम उधरवाधर के रूप में होते हैं सानीबद प्रस्तुतिकरण से आशे संकलित आकडों को स्थम्बों एवर पंक्तियों में क्रमबद प्रस्तुतिकरण है आकडों की शैतित व्यवस्ता को पंक्ति कहते हैं तथा उधरवाधर व्यवस्ता को स्थम्ब कहते हैं वर्गी क्रत तथ्यों को सार्णिका स्वरूप देने के लिए पंक्तियों तथा स्तंबों में दर्ज किया जाता है आए सार्णियन के उद्धिश्यों को जानते हैं सार्णियन के मुख्य उद्धिश्य निमलिखित है पहला आकडों को व्यवस्थित रूप में प्रस साणियन आकडों को क्रमबद तथा व्यवस्तित रूप में प्रसुत करने में सहायक होता है। लाखों करोडों उत्तरदाताओं से प्राप्त की गई सूशना को केवल एक साणिय द्वारा दर्शाया जा सकता है। भारत की जण्डगन्ह में एकत्तर किये आकडों को साणिय द्वारा संख्शित तथा सरल रूप में प्रसुत किया जाता है। साणियन में आक्डो को स्तमवा और पंक्तियों द्वारा क्रमबद रूप से प्रस्तुत किया जाता है इस से वान्चित मूल्यों को पहचानना सरल हो जाता है जो अपरिश्क्रित आक्डो में संभव नहीं होता सार्णी द्वारा प्रस्तुत आंक्डों में आप अपना ध्यान सीधे उसी वर्ग पर लगा सकते हैं जिसकी सूजना आप चाहते हैं आपको पूरी सार्णी का ध्यान करने की आवशक्ता नहीं है जैसे भारत की जन गर्णा के आक्डों से आप किसी राज्य विशेश की जन्संक्या का पता लगा सकते हैं चौतो अध्यश सार्णियन आक्डों के विशलिशन का आधायर प्रदान करती है सार्णियन द्वारा आक्णों को सुव्यवेस्ति धंग से सार्णि द्वारा प्रस्तुत किया जाता है जिससे आक्णों के विश्लेशन का कार्या सरल हो जाता है पांचवां आक्णों की प्रवर्ति को जानना सार्णियन की सायता से सभी आंकडों को संक्षित रूप में एक स्तान पर सार्णियन दुवारा प्रस्तुत किया जाए तो इससे उनकी प्रवर्ति का पता चल जाता है आंकडों में बढ़ने की प्रवर्ति है या घटने की आपको लग रहा होगा वर्गी करण एम सार्णियन एक दूसरे के समान है और एक दूसरे के प्रयवाची है। दोनों के उद्देश्य एम अर्थ एक जैसे प्रतीत होते हैं, किन्तु इनमें बहुत अंतर है। वर्गी करण में समानता, एम सामेता के अधार पर विविन वर्गों में बाठ जाता है। जबकि सार्णियन वर्गी करण तथ्यों को स्तंबों और पंक्तियों में दर्ज करने की प्रिक्रिया है। आकडों को पहले वर्गी कृत किया जाता है उसके बाद सार्णी के रूप में प्रसुत किया जाता है अब जानते हैं कि एक अच्छी सार्णी के क्या अवश्यक गोण है एक अच्छी सार्णी की क्या विशेश्टाय होती है सार्णी तयार करने के कुछ समान्य मारदर्शक नि जो सार्णी में दिये गए आकडों के विशय में स्पस्ट कर सके। तीसरा, पंक्ति शीर्षक उसकी प्रविस्टियों स्तम्षीर्षक आधी संक्षिप्त एवं स्पस्ट होने चाहिए। विशय के सीग्र संधर्व के लिए स्तम्षो पर क्रम संख्या लिखी जानी चाहिए। शीर्ष्टिप्णी स्पस्ट एवं पून होनी चाहिए। क्योंकि इसे आकडों की इकाई का ग्यान होता है। 5. माप की काई यदि बड़ी हो तो इन्हें पूनांक बनाक देना चाहिए। तथा पूनांक बनाने की विधी का संकेत दिया जाना चाहिए। 6. योगों तथा उपयोगों की व्यवस्ता सार्णी में उप्युक्स्तानों पर होनी चाहिए। 7. संदर्ब टिपनी स्पस्ट होनी चाहिए। तथा स्रोत का सही नाम दिया होना चाहिए जिससे आवशक्ता पढ़ने पर आकलों की विश्वस्तनियत की पुस्टिक की जा सके। इससे सार्णी में दिये गए आकलों की विश्वस्तनियता बढ़ जाती है। 8. सार्णी ऐसी होनी चाहिए जिससे की अवशक्ता पढ़ने पर विश्वत्पन आकडे जैसे अनुपात, प्रतिशत, औसत आदी का समावेश किया जा सके। 9. जहां तक संभव हो, सांकेकी में संकेत अक्षनों का प्रियोग नहीं होना चाहिए। यदि संकेत अक्षनों का प्रियोग आवशक है, तो उदकी पूर्ण व्याख्या टिप्पनी द्वारा की जानी चाहिए। 10. समान या जैसा उपर है जैसे संकीतों का प्रियोग सानी में नहीं किया जाना चाहिए, हर वर्ग के अंदर उसके वास्त्विक आंकडे भरे जाने चाहिए 11. स्तंब तथा पक्नितिया जिनकी सामगरी की तुलना एक दूसरे से की जानी है या गण्णा में एक साथ प्रियोग किया जाना है पास पास रखी जानी चाहिए 12. यदि कुछ वर्गों की और ध्यान आक्षित करना हो या उनके सापेक्ष मैत्व को दर्शान आवश्चक हो तो इसके लिए मोटे अक्षर या टेडे अक्षरों का प्रियोग किया जाना चाहिए 13. सम्मान्यता एक साथनी में चार या पास से अधिक विशिश्चताओं के आधार पर आख़ों को प्रस्तुत नहीं करना चाहिए वर्ना वैस साथनी बहुत जटिल बन जाती है सांख्य की साथनी के मुख्य भाग क्या है आए इनको जानते हैं आप चित को देखिए इसमें सभी मुख्य भागों को दर्शा गया है आए अब एक एक करके इनके सभी भागों के बारे में चर्चा करते हैं सबसे पहला सार्णी संख्या, तेक सार्णी की पैचान के लिए एक संख्या निधारित कर दी जाती है, जिससे उसे अवशिक्ता पढ़ने पर सरलता से पैचाना जा सके या ढूंडा जा सके, इससे एक से ही अधिक सार्णीया होने पर सार्णी संख्या सार्णीयों को एक दूस सार्णी संख्या सामान्यता दशमलव रूप में लिखी जाती है जिसमें दशमलव से पहले संख्या जो दी जाती है वो पाठ का संधर्ब बताती है तता दशमलव के बाद की संख्या इस पाठ में सार्णी के क्रम को बताती है जिससे किसी भी सार्णी को ढूणना या उसका सं लव तीन पाठ चार की तीसरी सार्णी की संख्या सार्णी है दूसरा भाग है शीर्षक सार्णी का एक शीर्षक होना चाहिए और इसे सार्णी के उपर लिखा जाना चाहिए सार्णी का सीर्षक सार्णी की विशयवस्तु की व्याक्या करता है शीर्षक संक्षिप स्पस्ट यह थेश्ट होना चाहिए, शीर्षक में सााणी में दिखाये जाने वाले विशे सामगरी तथा उसकी उपयोगिता का ज्यान हो जाना चाहिए, उधारण के लिए साणी शीर्षक, लिंग के आधार पर भारत की जन संख्या का वितरण, इससे स्पस्ट है कि इस सार्णी में भारत की जन संख्या को लिंग के आधार पर वर्गी करत करके दिखाया गया है इसका तीसरा भाग है उपशीर्शक या जिसे हम स्तंब शीर्शक भी कहते हैं सार्णी के प्रतेक स्तंब के उपर की और नाम दिया जाता है उसे उपशीर्षक या स्तम्शीर्षक कहा जाता है इससे सार्णी के किसी खाने में प्रदर्शित आंकलों की प्रकर्ती का संकेत मिलता है शीर्षक बड़े ही स्पस्ट रूप से अंकित होना चाहिए प्रतेक स्तम्शीर्षक के उपशीर्षक भी हो सकते हैं उप शीर्षक उस समय और अधिक मैत्पूर्ण हो जाते हैं, जब एक साड़ी में एक से अधिक चरो को प्रस्तुत किया जाता है, यदि किसी चर्क को उप भागों में विभाजित किया जाता है, तो उनका शीर्षक भीस पस्ट रूप से दिया जाना चाहिए. चौता है अवशीर्ष या पंक्ती शीर्षक पंक्तियों के नाम को अवशीर्ष या पंक्ती शीर्षक कहते हैं, यह संपून बायस तंब को में दर्शाय जाता है और इस तंब को अवशीर्ष तंबी कहा जाता है, पंक्ती शीर्षक का बड़ा स्पस्ट उलेक होना चाहिए, सार्णी में किसी भी सांख्य की आक्डे की इस्तिति उसकी पंक्ति एमस्तंब के अनुसार सुनीचित होती है。 सार्णी का मुख्य भाग सार्णी का सबसे महत्रपून भाग है समस्त संख्यात्मक तथ्यों का प्रदशन इसी भाग में होता है एक शोद करता का सदेव प्रयास रहना चाहिए कि सार्णी का मुख्य भाग बहुत बढ़ाना बनाय जाए इसमें केवल संबंदित चरों के आकड़े दिये जाने चाहिए जिससे इसका अध्यन सरल हो जाए तता निशकर्ष सरलता से निकाले जा सके सार्णी का छटा भाग है माप की इकाई यदि पूरी सार्णी में माप की इकाई समान रहे तो सार्णी की संख्याओं के माप की इकाई को सदेव सार्णी की शीर्ष में लिखा जाना चाहिए शीर्ष से नीचे आम तोर पर दाहने किनारे पर माप की इकाई लिखी जाती है इससे उस इकाई का संकेत मिलता है जिसमें आकड़े प्रस्तुत किये गए है यदि सारने की पंक्तियां या स्तम्वों के लिए भिन माप इकाईयां हैं तो इन इकाईयों की चर्चा निश्चित रूप से उपशीर्षक या अवशीर्ष में एक साथ की जानी चाहिए यदि संख्या बहुत बड़ी है तो इने सरल बनाने के लिए इने पूनांग बना देना चाहिए तथा पूनांग बनाने की विधी का संखेत दिया जाना चाहिए उधारण के लिए यदि किसी देश की जन संख्या, सकल घरेल उत्पाद या किसी कमपनी की बिक्री के आंकड़े वास्तविक संख्याओं में दिये जाते हैं तो सार्णी अनावश्यक रूप से बड़ी हो जाती है तथा उन संख्याओं को पढ़ने और सांख्य की विशलेशन करने में कठिनाई होती है ऐसी स्थिति से बचने के लिए हम इन बड़ी संख्याओं को पूनांग संख्याओं में बदल कर छोटा कर देते हैं तथा इनकी काईयों को सार्णी में उलेखित कर दिया जाता है सात्मा भाग स्रोत या संधर्ब टिपनी जब आकडे दित्य स्रोतों से प्राप्त किये जाते हैं तो ऐसी स्थिति में सार्णी के नीचे आकडों के स्रोतों की जानकारी देने के लिए एक टिपनी दी जाती है ऐसी टिपनी को संधर्ब टिपनी कहा जाता है इस टिपनी को बहुत ही सपस्ट एवन सुनिश्चित होना चाहिए क्योंकि यही आकडों की विश्वस्थनियता परिक्षन का आधार बन जाती है सार्णी का आठमा भाग पाद टिपनी सार्णी की विश्य सामगरी से संबंदित कोई भी व्याक्यात्मक सूचना जो कि सार्णी के बिल्कुल नीचे दी गई हो पाद टिपनी कहलाती है पादटिपनिक अंतरगत सार्णी के आकडों की उन विशिष्टाओं के बारे में बताया जाता है जो आकडों में दिखाई नहीं देती और नहीं पहले कहीं उनकी व्यक्या की गई है। आईए अब जानते हैं कि सार्णी के वर्गीकरण के कितने प्रकार हैं। जैसा कि अध्याय तीन आकडों के संगठन के अंतरगत हमने वर्गीकरण के प्रकार पड़े थे, ठीक उसी प्रकार सार्णीयन के वर्गीकरण के चार प्रकार होते हैं। पहला गुनात्मक वर्गी करण, दूसरा मात्रात्मक वर्गी करण, तीसरा कालिक वर्गी करण, तथा चौथा स्थानिक वर्गी करण. सबसे पहले गुनात्मक वर्गी करण के बारे में जानते हैं जब किसी सारणी के अंदरगर्द वर्गी करण गुनात्मक विशिष्टाओं के आधार पर किया जाता है जैसे कि सामाजिक स्थित्री, बहुतिक स्थित्री, धर्म, लिंग, आदी तो इसे गुणात्मक वर्गी करण कहा जाता है आप पिछले अध्याय में जान चुके हैं कि गुणों को उनकी अनुपस्तिती या उपस्तिती के रूप में गणना करके दर्शाय जाता है उधारन के लिए सारणी 4.1 को देखिए इसमें वर्गी करण का आधार लिंग एमस्थान है जो स्वभाव से गुणात्मक है दूसरा मातरात्मक वर्गी करण जब सारणी में आखलों का वर्गी करण मातरात्मक विशिष्टाओं के आधार पर किया जाता है तब उसे मातरात्मक वर्गी करण कहा जाता है कुसरे शब्दों में इन विशिष्टाओं को मातरात्मक रूप से मापा जा सकता है। उधारण के लिए आयू, कद, उत्पादन, आय, आदी को मातरात्मक रूप से मापा जा सकता है। इसलिए यह सभी मातरात्मक विशिष्टाओं हैं। इन विशिष्टाओं के मान को दर् उधारन द्वारा मातरात्मक वर्गीकरण वाली सार्णी को समझें जिसमें वर्गीकरण का आधार आयू वर्षों में है तीसरी तरह का सार्णी होती है कालिक वर्गीकरण जब सार्णी में आकडों के वर्गीकरण का आधार समय होता है तथा आकडों को समय के अनुसार वर्षों इतियादी में हो सकता है। उधारन के लिए सार्णी 4.93 को देखें। इस सार्णी में वर्गीकरण का आधार एक वर्ष में विक्री है। तथा इसमें मान समय की आधार पर दर्शाय गए है। चौथा स्थानिक वर्गीकरण जब सार्णी में आकडों का वर्गीकरण स्थान के आधार पर किया जाता है तो उससे स्थानिक वर्गीकरण कहते है। ये स्थान कोई गाउं, कसबा, खंड, जिला, राज्य या देश आधी हो सकता है। उधारन के लिए सार्णी 4.4 को देखे इसमें आकडों को विभिन देशों के आधार पर वर्गिकरत करके सार्णी द्वारा प्रस्तुत किया गया है सार्णियन प्रस्तुति के लाब अभी तक हमने सार्णियन के अर्थ, सार्णियन के उद्देश्य, एक अच्छी सार्णि के गुण तथा सार्णि के मुख्य भागों की चर्चा की आईए अब हम सार्णियन द्वारा आकडों के प्रस्तूतिकरण की लाबों की चर्चा करते हैं सबसे पहले सरल तथा संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण सार्णी के दुआरा आकडों का सरल एवं संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण किया जाता है जिससे उन्हें सरलता से समझा जा सके तथा कम से कम स्थान में उन से अधिक से अधिक सूचनाय प्राप्थ हो सके जैसे विद्याले की गत पांच वर्षों की परिक्षप ईनाम एक सानी द्वारा तुलनात्म कुरूप से दर्शाय जा सकता है जब भारत की राज्ये अनुसार जशंख्या एक सानी द्वारा दर्शाय जा सकती है दूसरा लाब, सानी द्वारा तुलना की सुविधा, सानी द्वारा आकडों को विभिन वर्गों में प्रस्तुत किया जाता है, इससे सानी में दिये गए चरों की तुलना करना तथा उन्हें के संबंद ग्याद करना सरल हो जाता है। सानी द्वारा आकडों को विभिन वर्गों में प्रस्तुत किया जाता है, इससे सानी में दिये गए चरों की तुलना करना तथा उन्हें संबंद ग्याद करना सरल हो जाता है। सानी द्वारा विभिन चरों के मध्य या एक चर के विभिन घटों के बीच तुलना सरलता से की जा सकती है। सार्णी की सायता से हम सूचकांक तथा सैसंबंद जैसी संख्याओं को ग्याद कर सकते हैं जो दो चरों के बीच संबंद या तुलना को दर्शाती है। तीसरा विशलेशन में सरलता जब आकडों को सार्णियन द्वारा प्रस्तुत किया जाता है तो आकडों का गणित ये विशलेशन करना सरल हो जाता है। कम से कम स्थान में प्रस्तुत किया जाता है जिससे समय तथा साधनों दोनों की बच्चत होती है। इससे निशकर्ष भी अल्फ समय में कुशलता से निकाले जा सकते हैं। पांचमालाब आकडों का अधिक प्रिभाव। साधनी द्वारा दर्शाय के आकडों को लंबे समय तक याद रखा जा सकता है। क्योंकि इसमें सभी विशिष्टाएं सपस्ट रूप से निजर आती हैं तथा तुलनात्मक रूप से याद की जा सकती है। आज की कक्षा को हम यहीं समाप्त करते हैं। आज हमने पाठ विश्यक या वर्णन आत्मक प्रस्तुति करण, सार्णी बद प्रस्तुति करण, सार्णीयन के मुख्य उदेश्य, एक अच्छी सांखे की सार्णी के आवश्यक गुण, सांखे की सार्णी के मुख्य भागों पर विस्तार से चर्चा करी। साथ ही हमने सानियन के वर्गी करण के चार प्रकार कुनात्मक वर्गी करण, मातरात्मक वर्गी करण, कालिक वर्गी करण, स्थानिक वर्गी करण पर चर्चा करी अगली कक्षा में हम इसी विश्य को आगे बढ़ाते हुए आरखिये प्रसुतिकरण पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार करताता हुए बढ़ादी से अंधक、 उन्यवादा बला जारीया अन्यवादर नमस्कार